Hello everyone, this is Mohd Tariq from Learnwellwithtariqsir. आज हम पढ़ेंगे English NCERT class seventh Honeycomb का आठवां chapter Fire: Friend and Foe, यानी आग दोस्त और दुश्मन। कि आग हमारी दोस्त भी है और आग हमारी दुश्मन भी है। आग से हम खाना बनाते हैं, हम जाड़े के मौसम में उससे गर्मी हासिल करते हैं और भी बहुत से काम आग से होते हैं, इसलिए वो हमारी फ्रेंड है। लेकिन अगर आग हमारे कंट्रोल से बाहर चली जाए तो हम हमारी दुश्मन बन जाएगी। क्यों? इसलिए कि जब हमारे कंट्रोल से बाहर चली जाएगी तो बहुत सी चीज़ों को जला कर रख देगी, बहुत से लोग उसमें मर भी सकते हैं, चीज़ें डिस्ट्रो हो सकती हैं, डैमेज हो सकती हैं, बर्बाद हो सकती हैं। इसलिए आग के बारे में कहा गया है कि आग ये Fire फ्रेंड भी है एंड फू भी है। तो आइए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस channel Learnwellwithtariqsir को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि हमारे आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो आइए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले देखते हैं कि यहाँ ऊपर बिफोर यू रीड के अंडर में कुछ लिखा हुआ है, उसे पढ़ लेते हैं। Fire is both useful and dangerous, कि Fire ये यूजफुल भी है, फ़ायदेमंद भी है और ख़तरनाक भी है। What is fire? आग क्या है? Fire क्या है? How did, how did we discover it? हमने इसकी खोज कैसे की? How do we control it? और हम इसको कंट्रोल में कैसे करते हैं, इसको नियंत्रण में कैसे करते हैं? तो आइए इस चैप्टर को पढ़ते हैं, सब जान जाएंगे हम। Early man didn't know what fire was, but he must have seen the damage it could cause. कि पहले के जो लोग थे वो नहीं जानते थे कि आग क्या थी, but he must have seen, लेकिन उन लोगों ने ज़रूर देखा था द डैमेज, उस डैमेज को, उस नुकसान को, इट कुड कॉज, जो आग की वजह से हुई थी, यानी आग की वजह से होने वाले नुकसान को उन्होंने ज़रूर देखा था, जबकि वो जानते नहीं थे कि आग क्या, कौन सी चीज़ को कहते हैं। He must have watched lightning and volcanoes long before he began to use fire himself. उन्होंने ज़रूर देखा होगा, लाइटिंग मीन्स आकाश की बिजली को, आसमानी बिजली को ज़रूर देखा होगा, एंड वॉल्केनोज और ज्वालामुखी को भी देखा होगा, लॉन्ग बिफोर, बहुत ज़्यादा पहले, he began to use fire himself, यानी आग को खुद इस्तेमाल करने से, उसको यूज़ करने से बहुत सालों पहले, बहुत दिनों पहले उन लोगों ने इन सब चीज़ों को देखा था, यानी लाइटिंग भी देखी थी और वॉल्केनोज भी देखा था। Fire was powerful and dangerous, आग ये पावरफुल भी है, डेंजरस भी है। एंड ही वॉज फ्राइटेंड, और वो इंसान जो था उससे, अर्ली मैन जो था वो उससे डरा हुआ था, खौफ खाया हुआ था।
Fire may have puzzled early man, but we now know that fire is the result of a chemical reaction. आग ने उलझन में डाला हुआ था अर्ली मैन को, यानी पहले के लोगों को आग ने उलझन में डाला हुआ था। पजल मीन्स किसी को आश्चर्य में डाल देना। बट we now know, लेकिन अब हम जानते हैं the fire is the result of a chemical reaction, कि आग जो लगती है, आग जो जलती है, वो केमिकल रिएक्शन का नतीजा होता है, केमिकल रिएक्शन होता है, इस वजह से आग लग जाती है। When the oxygen in the air combines with, with carbon and hydrogen in the a fuel, a chemical reaction takes place. कहते हैं कि जब हवा में ऑक्सीजन और इसी तरीके से फ्यूल में यानी ईंधन में कार्बन एंड हाइड्रोजन मिलता है, ये दोनों जब कंबाइन करते हैं यानी ऑक्सीजन कार्बन एंड हाइड्रोजन के साथ फ्यूल में और हवा में ऑक्सीजन, तो केमिकल रिएक्शन टेक्स प्लेस, तो केमिकल रिएक्शन होता है, केमिकल की प्रतिक्रिया जो होती है वो रसायन की प्रतिक्रिया का एक, का एक रिएक्शन होता है, तब जाकर आग लग जाती है। Energy in the form of heat and light is is released in this process. और इस प्रक्रिया में यानी जब हवा में ऑक्सीजन हो और कार्बन एंड हाइड्रोजन फ्यूल में हो और दोनों कंबाइन कर जाएं, तब क्या होता है, एनर्जी यानी एक ऊर्जा निकलती है, किसकी, in the form of heat, गर्मी की शक्ल में, एंड लाइट और रोशनी की शक्ल में, is released in this process. और इस प्रक्रिया से वो ये सब चीज़ें यानी ऊर्जा और ऊर्जा हीट और लाइट की शक्ल में रिलीज होती है, निकलती है। This is what we call fire, इसी को हम कहते हैं आग। यानी जब ऑक्सीजन का मिलान मिलन होता है, हवा में ऑक्सीजन का मिलन होता है किसके साथ, फ्यूल में यानी ईंधन में कार्बन एंड हाइड्रोजन के साथ, तो फिर आग होती है, आग पैदा होती है। अब आगे देखिए क्या कह रहे हैं, three things are needed to make fire, fuel, oxygen and heat. कि आग जलाने के लिए हमें तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। Three things are needed, fuel सबसे पहली चीज़ है फ्यूल यानी ईंधन, दूसरा ऑक्सीजन, तीसरी हीट यानी गर्मी। Wood, coal, cooking gas and petrol are some examples of fuel. Fuel के यहाँ कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, वो क्या है, लकड़ी है, कोयला है, कुकिंग जलाने वाली पकाने वाली गैस है एंड पेट्रोल। ये सब के सब एग्जाम्पल्स हैं फ्यूल के, इनको हम फ्यूल बोलते हैं। Oxygen comes from the air, हवा में ऑक्सीजन आता है हवा से। That is why when you blow on smouldering paper it often bursts into flame.
इसी वजह से, that is why, इसी वजह से when you blow, जब आप ब्लो करते हैं यानी फूंक मारते हैं ऑन स्मोल्डरिंग पेपर, सुलगने वाले पेपर पर, ऐसे पेपर पर, ऐसे कागज़ पर जो बहुत तेज़ी से ना जल रहा हो, बहुत धीरे धीरे जल रहा हो, सुलग रहा हो, it often burst into flame. तो जब आप ऐसे किसी पेपर पर आप फूंक मारेंगे तो वो फटेगा, बनेगा फ्लेम की शक्ल में, उसमें एक लपट निकलेगी, उसमें एक फ्लेम निकलेगा, लपट निकलेगी। The third thing needed to make fire is heat. और तीसरी चीज़ जो आग जलाने के लिए जिसकी ज़रूरत पड़ती है वो हीट है, यानी गर्मी। अगर गर्मी ना हो तो आग जलेगी ही नहीं। इसी वजह से हम देखते हैं कि अगर लकड़ी जो पानी में डूबी हुई हो या पानी या गीली हो तो वो जलती नहीं है। तो गर्मी बहुत ही ज़रूरी है। Fuel and oxygen do not make fire by themselves. Fuel यानी ईंधन और ऑक्सीजन, ये खुद ब खुद इनसे आग पैदा नहीं होती। Or else a newspaper or a stick lying in open would catch fire on its own. वरना, वरना क्या होता कि न्यूज़पेपर या कोई ऐसी स्टिक, लकड़ी जो ज़मीन में खुले में पड़ी हुई है, वुड कैच फायर, उसमें आग पकड़ लेती खुद ब खुद। तो ऑक-, तो ऑक्सीजन और फ्यूल इनमें खुद ब खुद आग नहीं लग-, लगती। इसके लिए ज़रूरी होता है हीट का होना। To burn a piece of paper or wood, we heat it before it catches fire. हम क्या करते हैं कि किसी भी पेपर के टुकड़े को या लकड़ी के टुकड़े को जलाने के लिए हम उसको गर्म करते हैं। We heat, उसको गर्म करते हैं, उसको धूप में, धूप में सुखाते हैं या इस तरह कुछ भी करते हैं। अगर वो गीला होगा तो नहीं जलेगा। कब? बिफोर it catches fire, उसमें आग लगाने के लिए, उसमें आग जलाने के लिए सबसे पहले हम उसको हीट देते हैं। We generally do it with a lighted match, और हम इसको आमतौर पर जनरली हम इसको यूजुअली करते हैं एक, किसी भी माचिस की तीली से, माचिस की तीली से जलाते हैं। Fuel has a particular temperature at which it begin, begins to burn. और फ्यूल जो होता है, ईंधन जो होता है, उसके लिए एक ख़ास तरह का एक टेम्परेचर होता है, ख़ास तरह का तापमान होता है, जिस तापमान पर जब तक वो नहीं पहुंचेगा, अगर फ्यूल में वो तापमान नहीं पाया जाता तो आग नहीं जलेगी। तो जब वो तापमान तक पहुंच जाता है, at which it begins to burn, तो वो जलना शुरू हो जाता है। This temperature is called the flash point or kindling temperature of a fuel. और इसी टेम्परेचर को, इसी तापमान को, जहाँ जिस तापमान पर पहुंचने के बाद आग जलती है, इस तापमान को फ्लैश पॉइंट या kindling temperature of a fuel कहा जाता है, यानी फ्यूल का फ्लैश पॉइंट या kindling temperature.
It is sometimes said that fire is a good servant but a bad master. कहने की इसी वजह से कभी कभी कहा जाता है कि जो Fire है, आग है, वो बहुत ही बेहतरीन चीज़ है, गुड सर्वेंट है, आपका काम करने वाला अच्छा नौकर है, लेकिन ये बैड मास्टर भी है, यानी इसकी वजह से बहुत बुरा नुकसान भी होता है। It only means that fire is very useful as long as is it it is kept under control. इसका सिर्फ मतलब ये है, it only means, इसका सिर्फ मतलब ये है, यानी good servant and bad master का, that fire is very useful, कि आग बहुत ही ज़्यादा मुफीद, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है आपके लिए, एज लॉन्ग एज, जब तक it is kept under control, जब आप, जब तक आप इसको अपने कंट्रोल में रखेंगे, कंट्रोल में रहेगी। For instance we use it to cook our food. For instance यानी फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर हम इसको यूज़ करते हैं अपना खाना बनाने के लिए। Warm our homes in winter, जाड़े में अपने घरों को में गर्मी पहुंचाने के लिए, गर्मी हासिल करने के लिए। एंड टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी, और जनरेट मीन्स प्रोड्यूस, या इलेक्ट्रिसिटी बिजली को पैदा करने के लिए। But on the other hand, लेकिन दूसरी तरफ, if fire gets out of control it can be very dangerous, लेकिन अगर यही आग, यही Fire कंट्रोल के बाहर चली जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हो सकती है। Each year thousands of homes and shops are damaged by fire, और हर साल हज़ारों घर और इसी तरीके से हज़ारों दुकानें जल जाती हैं, डैमेज हो जाती हैं, नुकसान उनका हो जाता है आग की वजह से। Vast areas of forest are also destroyed and hundred of people are killed or injured. और बहुत बड़ा बड़ा क्षेत्रफल, बहुत बड़ा बड़ा एरिया किसका, जंगल का, फॉरेस्ट का, आर ऑल्सो डिस्ट्रॉयड, ये बर्बाद हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, डैमेज हो जाता है। एंड हंड्रेड ऑफ पीपल, और हज़ार और सैकड़ों लोग अपनी या तो जान गंवा देते हैं, आर किल्ड, या तो आग की वजह से किल कर दिए जाते हैं, या इंजर्ड, या कम से कम उनको ज़ख्म पहुंचता है, वो ज़ख्मी हो जाते हैं। Just as three things are needed to start a fire, जैसा कि तीन चीज़ें ज़रूरी हैं किसी आग को जलाने के लिए। There are three main ways in which a fire can be put out. इसी तरीके से तीन मेन तरीके हैं, तीन असल तरीके हैं किसी भी आग को पुट आउट करने के लिए। पुट आउट मीन्स बुझाने के लिए। In each one of the three things needed for burning taken away is taken away. करें इनमें से कोई भी एक, इन तीन चीज़ों में से कोई भी, किसी भी एक चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है किसी भी बर्निंग पॉइंट से, यानी जहाँ जल रहा है उसको, इनमें से किसी एक भी चीज़ को अगर हम टेक अवे कर दें, दूर कर दें, तो ये आग बुझ सकती है। यानी तीन चीज़ें ज़रूरी हैं, अगर तीनों चीज़ें नहीं पाएंगे, कोई एक भी चीज़ नहीं पाई गई तो आग नहीं जलेगी।
और आपको पता है आग जलाने के लिए तीन चीज़ों की जो ज़रूरत होती है वो क्या क्या है? फ्यूल, ऑक्सीजन एंड हीट। तो इसमें आप इनमें से किसी भी एक चीज़ को आप हटा हटा देंगे तो आग बुझ जाएगी। For example we can take away the fuel, हम फ्यूल को, ईंधन ही को दूर कर सकते हैं, हटा सकते हैं। If the fire has no fuel to feed on, अगर फायर के अंदर, अगर फायर के पास, आग में के पास फ्यूल ही नहीं होगा, ईंधन ही नहीं होगा, तो कैसे वो जलेगी? No burning can take place, तो कोई जल, वो जल नहीं सकती। We often let a fire die out simply by not adding more fuel to it, और हम अक्सर आग को खुद ब खुद बुझने देते हैं। डाई आउट मीन्स बुझने देना, मरना, मतलब बुझना। कैसे, क्या करके? By not adding more fuel to it, उसमें और ज़्यादा फ्यूल ना देकर, यानी आग जल रही है, जलते जलते जितनी थी वो बुझ जाएगी अगर उसमें हम और ईंधन और लकड़ी नहीं डालेंगे, और अगर हमने डाल दिया तो वो और बढ़ेगी। तो हम किसी भी आग को बुझाने के लिए इस तरह भी करते हैं कि उसमें फ्यूल नहीं देते। The second way of putting out a fire is to prevent oxygen from reaching it. और दूसरा तरीका आग को बुझाने का ये है, the second way of putting out a fire, आग को बुझाने का दूसरा तरीका इज यह है टू प्रिवेंट ऑक्सीजन, कि हम ऑक्सीजन को रोक दें। प्रिवेंट मीन्स रोकना, ऑक्सीजन को रोक दें फ्रॉम रीचिंग इट, आग तक पहुंचने से, यानी जब ऑक्सीजन पहुंचेगा ही नहीं तो आग जलेगी नहीं। No supply of oxygen means no fire, अगर ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं हो रही है, ऑक्सीजन नहीं पहुंच रहा है, इसका मतलब यह है कि नो फायर, आग जलेगी नहीं। Small fires can be put out or smothered with a damp blanket or a sack. और थोड़ी मोड़ी आग, छोटी सी आग को बुझाया जा सकता है या उसको ख़त्म किया जा सकता है। स्मोथर्ड मीन्स सफोकेटेड, मीन्स यहाँ ख़त्म करना, तो ख़त्म किया जा सकता है with a damp blanket or a sack, किसी भी गीले वेट कंबल से, चादर से या किसी भी बोरे से, थैले से। तभी आपने देखा होगा कि जब कहीं आग लग जाती है तो बोरा अगर होता है तो उससे लोग पीटने लग जाते हैं, आग बुझ जाती है। या किसी के कपड़े में आग लग गई किसी में तो उसको चादर में लपेट लेते हैं या कंबल में लपेट लेते हैं तो आग बुझ जाती है। तो छोटी छोटी आग को इस तरह का भी बुझाया जा सकता है। This stop oxygen reaching the burning material sometimes, और यही चीज़ यानी ब्लैंकेट, डैम ब्लैंकेट का ओढ़ा देना या सैक का ओढ़ा देना, ये चीज़ रोक देती है ऑक्सीजन के पहुंचने को बर्निंग मटेरियल तक, यानी जहां आग जल रही है उसके उस तक जब ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा तो आग खुद ब खुद भी बुझ जाएगी। Sometimes carbon dioxide is used to extinguish fire, और कभी कभी तो कार्बन डाइऑक्साइड का यूज का इस्तेमाल किया जाता है टू एक्सटिंग्विश। कार्बन डाइऑक्साइड आपने पढ़ा होगा, साइंस में हो सकता है पढ़, नहीं पढ़ा होगा तो पढ़ेंगे। एक्सटिंग्विश यानी बुझाना, आग को बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड का भी यूज़ होता है। It does not allow oxygen to reach the burning material, और ये चीज़ यानी कार्बन डाइऑक्साइड ये ऑक्सीजन को पहुँचने नहीं देता है द बर्निंग मटेरियल, जलने वाले जगह तक, जलने वाले मटेरियल तक। The third way of putting out a fire is to remove the heat, और तीसरा तरीका आग को बुझाने का ये है कि हम हीट को यानी गर्मी ही को रिमूव कर दें, गर्मी ही को हटा दें, ख़त्म कर दें। If the temperature can be brought down below the flash point, अगर टेम्परेचर को, तापमान को फ्लैश पॉइंट के नीचे ला दिया गया, कैन बी ब्राउट डाउन, उसको ला दिया गया, डाउन कर दिया गया, below the flash point, flash point के नीचे तक, द फ्यूल स्टॉप बर्निंग, तो फ्यूल खुद ब खुद रुकना, जलना बंद हो जाएगा। क्यों? इसलिए कि किसी भी आग को जलने के लिए जो हीट होती है उसका, उसका फ्लैश पॉइंट तक होना ज़रूरी है। अगर वो फ्लैश पॉइंट पर नहीं है वो हीट, वो टेम्परेचर, तो फिर वो जलेगा ही नहीं। You blow on a burning matchstick or a candle to put it out, और आप फूंक मारते हैं किसी भी जलने वाली माचिस की तीली पर या मोमबत्ती पर, टू पुट इट आउट, इसको बुझाने के लिए। क्यों? इसको हम यानी फ्लैश पॉइंट के नीचे उसका टेम्परेचर कर देते हैं तो वो बुझ जाती है। इन डूइंग सो, ऐसा करने से, you remove the hot air around the flame, bringing down its temperature below the flash point and the candle goes out. ऐसा करके तो आप जो गर्म हवा है उसको, अ, फ्लेम के उस लपट के आ-, आजू बाजू में जो ग-, जो गर्म हवा है, हॉट एयर है, वो डाउन हो जाएगी, नीचे हो जाएगी। इट्स टेम्परेचर वो डाउन कर देगी उसके टेम्परेचर को बिलो द फ्लैश पॉइंट। और कितना डाउन करेगी? वो डाउन करते करते फ्लैश पॉइंट से भी डाउन कर देगी, and the candle goes out, और मोमबत्ती बुझ जाएगी। Sometimes water is spread on on fire, और कभी-कभी तो पानी का छिड़काव किया जाता है, पानी फे-, फेंका जाता है फायर को बुझाने के लिए। It absorbs heat from the burning fuel and lowers the temperature. ये क्या करता है? अब्जॉर्ब कर देता है, यानी सोख लेता है हीट को, गर्मी को, किससे? फ्रॉम द बर्निंग फ्यूल, जलने वाले ईंधन से, एंड लोअर्स द टेम्परेचर, और उससे टेम्परेचर खुद ब खुद कम हो जाता है, टेम्परेचर को कम कर देता है। The blanket of water also cut off, cuts off the supply of oxygen. और जो, जो जब आप पानी फेंकते हैं तो ऐसा पानी फैल कर जाता है, तो ऐसा लगता है जैसे कोई ब्लैंकेट हो, कोई चादर हो, कोई कंबल हो, तो उसी को कह रहे हैं कि जब पानी इस तरह जाएगा, the blanket of water, water की ब्लैंकेट ऑल्सो कट ऑफ, ये भी ख़त्म कर देती है, बुझा देती है, नहीं पहुँचने देती है the supply of oxygen, oxygen की सप्लाई को, and the fire is extinguish, और पा-, और फायर बुझ जाता है। जब वहाँ तक ऑक्सीजन पहुँचेगा ही नहीं तो बा-, बुझ जाएगा।
Some fires cannot be put out with water, और बहुत सी आग कभी-कभी तो ऐसी होती है, कुछ आग ऐसी होती हैं जिन्हें पानी से भी नहीं बुझाया जा सकता। क्यों? If water is spread on to an oil fire, अगर ऑयल फायर हो यानी आग तेल में लगी हो, अगर उस पर आप पानी फेंकते हैं, the oil will float to the top of the water and continue to burn. तो ये जो ऑयल होगा, तेल होगा, वो तेल बहेगा, वो तैर कर कहाँ पहुँच जाएगा? ऊपर। फ्लोट मीन्स बहना, तैरना, टू द टॉप, ऊपर किसके? ऑफ द वाटर, पानी के ऊपर, एंड कंटिन्यू टू बर्न, और बराबर जलता रहेगा। This can be very dangerous, ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हो सकती है कि अगर फायर, ऑयल फायर हो और उसमें आप पानी फेंक दें। This can be very dangerous because water can flow quickly, क्योंकि पानी जो है वो तेज़ी के साथ बह जाएगा। फ्लो मीन्स बहना, तेज़ी के साथ बह जाएगा। क्यों, कैसे? Carrying the burning oil with it, अपने साथ इस बर्निंग ऑयल को, जलने वाले ऑयल को लेकर, एंड स्प्रेडिंग द फायर, और पानी को और ये आग को और फैला देगा, ये आग को और भी स्प्रेड कर देगा। जब स्प्रेड कर देगा तो और भी ज़्यादा आग जलती रहेगी और कंटिन्यू रहेगी। Water should also not be used on fires caused by electricity appliance. जो घर में इलेक्ट्रिसिटी वाले सामान होते हैं, जैसे बोर्ड है या बल्ब है या लाइट है, इन सब चीज़ों में अगर आग लग जाए, तार जो फैला रहता है घरों में, उसमें अगर आग लग जाए तो उसे भी पानी के ज़रिए नहीं बुझाया जाता। Water should also not be use, कि पानी, पानी को नहीं इस्तेमाल किया जाएगा ऑन फायर्स, उन घर, उन आगों पर, कॉज बाय इलेक्ट्रिसिटी एप्लीकेशन, एप्लियंसेज, जो, जो इलेक्ट्रिसिटी बिजली के एप्लीकेशन से हुई हो, जली हो, लगी हो। The person spraying water might receive an electric shock and be killed. और वो आदमी जो वाटर को स्प्रे कर रहा है और वाटर को फेंक रहा है, उसे आग लग सकती है, यानी वो माइट रिसीव इलेक्ट्रिक शॉक, उस इलेक्ट्रिक शॉक उसे लग सकता है, एंड बी किल्ड, और वो मर भी सकता है। इस वजह से जब कभी इलेक्ट्रिसिटी एप्लीकेशन में, एप्लीएंसेस में आग लगी हो तो उसे पानी से नहीं बुझाया जाता। A carbon dioxide extinguisher is the best thing to fly, to fight an electrical fire. जो कार्बन डाइऑक्साइड है बुझाने वाला एक्सटिंग्विशर है, ये सबसे बढ़िया चीज़ है किसी भी इलेक्ट्रिस-, इलेक्ट्रिसिटी वाले फायर को, इलेक्ट्रिकल फायर को बुझाने के लिए, जलान, अ, उससे मुकाबला करने के लिए।
We spend billions of rupees each year in fighting fires. हम हर साल मिलियन लाखों रुपए खर्च करते हैं फाइटिंग इन फाइटिंग फायर्स, आग से लड़ने के लिए, आग को बुझाने के लिए। And we spend more trying to find new ways of preventing fire from happening and getting out of control. और हम खर्च करते हैं इससे भी ज़्यादा, और मोर बहुत ज़्यादा खर्च करते हैं किस लिए? Trying to find new ways of preventing fires. हम तलाश करने के लिए, खोज करने के लिए नए नए तरीके को, किसके नए तरीके को? ऑफ प्रिवेंटिंग फायर, आग को रोकने के, फ्रॉम हैपनिंग लगने के, आग के लगने के, के को रोकने के नए नए तरीके को हम तलाश करने के लिए, खोज करने के लिए और भी ज़्यादा खर्च करते हैं। And getting out of control, और उसको कंट्रोल से जब बाहर हो जाए तो उसे बुझाने का क्या तरीका होगा, उसके भी वेज हम मालूम कर रहे हैं। ऑन द होल, खुलासा ये है, we have learned rather well to control fire and put it to good use in our everyday life. और ख़ुलासा ये है कि हम अच्छी तरीके से सीख चुके हैं, हम बहुत कुछ सीख चुके हैं आग को कंट्रोल में करने के लिए और उसको बुझाने के लिए, and put it to good use, और उसको अच्छे इस्तेमाल में लाने के लिए के तरीके इन our everyday life, रोज़ाना की ज़िंदगी में। Long ago there were no fireman, और बहुत पहले तो फायरमैन नहीं थे, यानी आग बुझाने वाले नहीं थे। फिर जब आग लग जाती तो क्या होता था? When fire broke out, जब आग लग जाती थी, everybody became a fight fire fighter, हर कोई फायर फाइटर बन जाता था, आग से लड़ने वाला। उसके लिए कोई ख़ास आदमी नहीं होते थे, पर्टिकुलर पर्सन नहीं होते थे कि वही लोग आग बुझाएंगे, जैसे कि आज है। जैसे देखिए, पीपल फॉर्म्ड ह्यूमन चैन्स, वो मानव श्रृंखला बना लेते थे, वो इंसानी चैन बना लेते थे। जैसे देखिए ये इस, इस, इस तस्वीर में देखिए, ये एक चैन बना हुआ है, एक के बाद एक, एक के बाद एक आदमी। They still do if required and, and passed bucket of water from a well or pond to the blaze. और वो क्या करते थे, वो पास करते थे पानी से भरी हुई बकेट को, बाल्टी को, या जो भी बर्तन रहता, रहता था। और वो पानी कहाँ से आता था? फ्रॉम अ वेल, किसी कुएं से या फिर किसी पॉन्ड से, यानी तालाब से। To the blaze, blaze means आग, आग जहाँ लगी होती थी वहाँ तक, तक पानी को लाने के लिए ये तरीके होते थे कि कुछ लोग पानी वेल से या पॉन्ड से निकालते थे, फिर एक दूसरे को देते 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 वो आग जहाँ लगी थी वहाँ तक पहुँचते थे। They still do if required, अगर ज़रूरत पड़ती है तो लोग अब भी, अब भी ये काम करते हैं। Now, there are laws about building constructions which ensure that space is left between buildings to reduce the fire risk. और अब तो अब कानून हो चुके हैं, लॉ हो चुके हैं बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन को लेकर, बिल्डिंग को बनाने को लेकर लॉ, लॉ आ चुके हैं, विच इंश्योर, दो इस बात को पक्का करते हैं, निश-, सुनिश्चित करते हैं कि बिल्डिंग्स के बीच में स्पेस छोड़ा जाएगा, कुछ जगह छोड़ी जाएगी to reduce the fire risk, आग के लगने के रिस्क को रिड्यूस करने के लिए, कम करने के लिए। Every new buildings specially a public place, और हर एक नई बिल्डिंग खास तौर पर जो पब्लिक प्लेस में हो, must ensure observance of fire prevention norms, जो फायर को प्रिवेंशन प्रिवेंट करने का, उसको रोकने का जो तरीका है, उसका ऑब्जर्वेंस है, उसको इंश्योर करना उसके लिए ज़रूरी है। हर नई बिल्डिंग बनाने वाले को कि यहाँ आग नहीं लगेगी, इस तरीके के, के उसे नॉर्म्स, कायदे कानून बनाए गए हैं। Bands of fire fighting workers which special equipment known as fire brigades are there to put out fires. Band means group, जो फायर फाइटिंग का जो वर्कर्स हैं, आग बुझाने वाले जो लोग हैं, उनको, उनका जो ग्रुप है विद स्पेशल इक्विपमेंट, उनके पास असल सामान होता है, पूरे वो अपने सामान के साथ होते हैं, यानी आग बुझाने वालों को जो पहनना है हाथ में, आँख में और सर पे और नीचे की बॉडी में, वो सब उसके साथ होते हैं। यहाँ इक्विपमेंट लिखा हुआ थिंग्स नीडेड, ज़रूरी चीज़ें जो आग बुझाने के लिए होती हैं। नोन एज फायर ब्रिगेड, जिन्हें फायर ब्रिगेड कहा जाता है, are there to put out fires, और अब ये आग को बुझाते हैं। Fire fighters are highly trained people, ये जो फायर फाइटर होते हैं आग बुझाने वाले, इन्हें बहुत ज़्यादा हाईली ट्रेंड होते हैं, ऐसा नहीं कि कोई भी इसमें शामिल हो सकता है इस ग्रुप में। दे पजेज मेनी स्किल्स, वो बहुत सी स्किल्स, बहुत से तरीके उन्हें मालूम होते हैं, बहुत से फ़न मालूम होते हैं, कैसे कौन सी आग को किस तरीके से बुझाना, ये सब उन्हें पता होता है। They cut off electricity supply, वो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई को, बिजली की सप्लाई को काट देते हैं। Known down, knock down dangerous walls, और जो नॉक डाउन में गिरा देना, जो ख़तरनाक दीवारें होती हैं उसे गिरा देते हैं। यानी अगर किसी बिल्डिंग में आग लगी हो तो जिसमें आग लगी उसी दीवार को गिरा देते हैं ताकि दूसरी जगह आग ना पहुंचने पाए। Spray water and other materials to bring fire under control, और आग को बुझाने के लिए पानी का छिड़काव करते हैं या दूसरे मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं आग को कंट्रोल में करने के लिए। They are also trained in first aid, और पहली मदद करने के लिए उन्हें ट्रेन भी किया जाता है कि अगर जिनको आग लग गई हो या कोई जल गया हो तो उन्हें क्या करना, उनके साथ क्या करना है, इस बारे में भी उन्हें ट्रेन किया जाता है। Aid means help, so that they can help people suffering from burns or from the effects of smoke, ताकि वो मदद करें उन लोगों की जो सफ़र कर रहे हों बर्न्स, यानी जो जल गए हों, या कम से कम उन्हें इफेक्ट पड़ा हो स्मोक का, यानी उन्हें धुआं लग गया हो और धुएं में कभी-कभी दम घुटने लग, लग जाता है, तो ऐसे लोगों की क्या मदद करना है इसके बारे में भी उन्हें ट्रेंड किया जाता है, उनके पास स्किल होती है। The discovery of fire and its uses helped early man to cope with nature better and gradually adopt a settled mode of life. आग की खोज और उसका इस्तेमाल ने लोगों को बहुत मदद की। क्या करने के लिए? To cope with nature better, उसको निपटने के लिए, उसका मुकाबला नेचर को जो कुदरत होती है, प्रकृति होती है, उसको, उसको कोप करने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए इस आग ने उनकी बहुत मदद की। एंड ग्रेजुअली, और धीरे धीरे उन लोगों ने इसको अपना लिया। And settle mode of life, और इसके अपने ज़िंदगी के जो का जो तरीका था उसमें इसको सेटल कर लिया कि आग को कब, कहाँ, कैसे कैसे यूज़ करना है, कहाँ क्या करना है। Fire is still worshipped in many parts of the world, और आग को अब भी दुनिया के बहुत से हिस्सों में इसकी पूजा की जाती है। वॉर्शिप्ड मीन्स पूजा करना, पूजा की जाती है। Fire is indeed a friend, fire ये यकीनी तौर पर जेन्युइनली एक दोस्त है, फ्रेंड है। बट एज वी नो, जैसा कि अब हम जानते हैं, इट कैन बी डेंजरस, ये डेंजरस इनिमी भी हो सकती है, ख़तरनाक दुश्मन भी हो सकता है। Once it gets out of control, जब ये कंट्रोल से बाहर चली जाए। तो इसलिए कहा कि Fire: Friend and Foe, अगर ये हमारे कंट्रोल में है तो हमारी दोस्त है, हमारे फ्रेंड है, और अगर हमारे कंट्रोल से बाहर चली गई तो ये हमारी इनिमी और हमारी दुश्मन बन जाती है। तो ये था ये चैप्टर। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बतलाइए कि पसंद आया कि नहीं, और लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए अपने फ्रेंड्स को, दोस्तों को, रिलेटिव्स को, अपने क्लासमेट्स को। आप अपने क्लास के नीचे वाले को, क्लास सिक्स को, सेवन, एट, नाइन, टेंथ को भी हमारे चैनल के बारे में बतला सकते हैं, इसलिए कि हमने class tenth, ninth, eight, seven and six और उसके बाद भी हम नीचे के क्लासेस को या ऊपर के क्लासेस को इलेवन एंड ट्वेल्व को या फिफ्थ, फोर्थ की, की English की के वीडियोस हम लाते रहेंगे। आई होप कि आप हमारे इस वीडियोस को पसंद करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care and have fun.